हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Whatsapp Par Bolne Wala Kaise Aayega, यानी Whatsapp Par Bolne Wala ऑप्शन कैसे लेकर आएँ। जैसे कि व्हाट्सएप पर आप Bolkar Message भेजना चाहते हो तो कैसे भेज सकते हो बताता हूँ। तो यहाँ पे दो तरीके हैं। आप व्हाट्सएप में जाइए, देखिए आपको यहाँ पे एक माइक ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर टच करोगे यानी इसको होल्ड रखिएगा और आप जो भी बातें बोलोगे वो रिकॉर्ड होने लग जाएगी। अभी मैं जो भी बोल रहा हूँ, यहाँ पे टाइम चल रहा है, जो भी बोल रहा हूँ रिकॉर्ड हो रहा है और मैं इसे छोड़ूंगा तो ये सेंड हो जाएगा। ये तो हो गया एक तरीका। अगर आपका ये ऑप्शन काम नहीं करता है तो आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऐप्स ऑप्शन को ढूंढना है। यहाँ पे ऐप्स ढूंढ लीजिए, नीचे की तरफ होगा, यहाँ पे ये रहा। यहाँ पे आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स या सी ऑल ऐप्स में जाके आप व्हाट्सएप को ढूंढिए और परमिशन सारी की सारी अलाउ कर दीजिए। कोई परमिशन आपके बंद नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा, कोई भी परमिशन बंद रख रखिएगा। अगर आपको यहाँ पे दूसरा तरीका ये ट्राई करना है, जैसे कि जैसे कि यहाँ पे एक ये वाला आइकन भी होता है माइक वाला, नीचे की तरफ देख सकते हो। यहाँ पे क्या होता है कि हम जो भी बोलेंगे वो टाइप होएगा। मैं बताता हूँ। आज आपको सुबह पाँच बजे ऑफिस पहुँचना है, तो आप देख सकते हो जो भी मैं बोल रहा हूँ ये टाइप हो रहा है। तो ये होता है जी बोर्ड की सेटिंग। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में जी बोर्ड को इंस्टॉल करना है। तो आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा जी बोर्ड। आपके फ़ोन में शायद ये पहले से होगा भी, तो आपको यहाँ मिलेगा जी बोर्ड, इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आप उसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे ऐसे करिए, यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स, इस पे जाइए, आपको मिलेगा यहाँ पे वॉइस टाइपिंग, इसे चालू करिएगा। ध्यान रखिएगा इस वॉइस टाइपिंग को चालू करिएगा। अगर आपका ये बंद है तो आपका माइक वाला ऑप्शन नहीं आएगा, देखिए नहीं आ रहा। सेटिंग में जाके यहाँ पे वॉइस टाइपिंग को ऑन करिएगा तो आपको बोलने वाला आ जाएगा। फिर आप जो भी बोलोगे वो टाइप होने लग जाएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।